Hey everybody, welcome you all to Mission Competition. मैं Raahul Gupta आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारा लगातार और धुआंधार तरीके से चल रहा है बिहार दरोगा 2021 PT के लिए practice set series, जिसमें Edu Teria का practice set series हमारा चल रहा है। इसमें practice set number 1 to 8 हमने कंप्लीट करवा दिया। अगर आपने नहीं देखा है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्टली देख सकते हैं। या जब आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाएंगे, वहां Bihar daroga Edu Teria practice set dedicatedly ये बना दिया गया, वहां से आप डायरेक्टली उस practice set में जाकर देख सकते हैं। आज का जो वीडियो होगा ये होगा हमारा practice set 9 के ऊपर, जिसका कट ऑफ मार्क्स रखा गया है 65 नंबर। उम्मीद करता हूं आप सब इस कट ऑफ मार्क को जरूर से जरूर टच करेंगे। चलिए बिना देरी किए फटाफट से ये वाला जो सीरीज है हमारा और इस सीरीज का जो चैप्टर practice set number 9 है स्टार्ट करता हूं मैं। फर्स्ट क्वेश्चन में लेता हूं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा देखिए, यूकैरियोटिक सेल में प्लाज्मा झिल्ली किसकी बनी होती है? यूकैरियोटिक सेल में प्लाज्मा झिल्ली किसकी बनी होती है? तो ये होती है फास्फोलिपोप्रोटीन की। याद रखें ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये यूकैरियोटिक सेल में जो प्लाज्मा झिल्ली होती है वो फास्फोलिटिक प्रोटीन की बनी होती है और इसका निर्माण तीन परतों से मिलकर होता है। इसमें बाहरी परत एवं भीतरी परत प्रोटीन द्वारा और जो सेंटर, जो मिडिल जो पार्ट होता है, जो बीच का जो परत होता है वह लिपिड के द्वारा बनता है, इसका निर्माण होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं क्या बोल रहा है। देखिए, जिन जो बहु प्रभावों को प्रदर्शित करता है वह क्या कहलाता है? तो वो जो कहलाता है वो प्लियोट्रोपिक कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। 3 देखते हैं, 3 में क्या बोला जा रहा है। देखिए क्वेश्चन नंबर 3 हमारा बोल रहा है उपास्थि यानी कार्टिलेज निम्नलिखित में से किनमें किसमें नहीं पाया जाता है? तो कार्टिलेज जो है वो नहीं पाया जाता है मूत्राशय में। याद रखें ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। उपास्थि यानी मूत्राशय में उपास्थि जो है वो नहीं पाया जाता है क्योंकि मूत्राशय में हड्डियां नहीं होती हैं। तो याद रखें कार्टिलेज यानी उपा, उपास्थि जो है ये वहीं पाया जाएगा जहां पे हड्डियां होती हैं, राइट, याद रखें। ठीक है, उपास्थि हड्डियों के आसपास जोड़े रखने का कार्य करता है, हड्डियों को जो है ज्वाइंट रखने का, ज्वाइंटर का ये काम करता है, इसलिए यह कंठ, नाक, कान में पाया जाता है। जहां एक से अधिक हड्डियां पाई जाती हैं वहां पे ये एक जोड़ का काम करता है। चलिए 4 देखते हैं। 4 में देखिए भाई साहब क्या बोल रहा है, एक पतली झिल्ली से होकर प्रकाश नेत्र में प्रवेश करता है, इस झिल्ली को क्या कहा जाता है? तो इस झिल्ली को जो कहा जाता है ना, देखिए कॉर्निया कहा जाता है। ठीक है, ध्यान रखें। 5 देखते हैं क्या बोल रहा है। देखिए, एक कोशिकीय जीव की स्थिति में अतिरिक्त यानी आधिक्य जल और अपशिष्टों को निक्षापित करने के लिए निम्न में से कौन सा कोशिका अंगक भूमिका निभाता है? ठीक है, तो यहाँ जो इसका सही जो यहाँ पे हो जाएगा, देखिए यह हो जाएगा धानी यानी वैक्यूल। ठीक है, ये हमारा ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। 6 देखते हैं, 6 में क्या बोल रहा है। देखिए 6 में बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन से पादप ऊतकों में मृत कोशिका होती हैं? तो मृत कोशिका जो होती है वो हठोतक में होती हैं, ठीक है, हटो हडोतक में होती हैं। हडोतक में मृत मृत कोशिकाएं होती हैं और यह उत्तक पादपों में तने, जड़ एवं अन्य भागों में ये पाई जाती हैं। सेवन देखते हैं, मानव का वह अंग जो शरीर में जल संतुलन के लिए उत्तरदायी है, वैसा मानव का पार्ट बताना है जो ह्यूमन बॉडी में वाटर लेवल को, है ना, ये जो है मेंटेन करता है, वो कौन सा है? तो वो जो है देखिए फेफड़ा, ठीक है, उत्तरदायी है। यहाँ बात हो रही है मानव मानव का वह अंग जो शरीर में जल संतुलन के लिए उत्तरदायी है, तो वो है जो हमारा, सॉरी यहाँ पे हमारा मैंने फेफड़ा गलत बोल दिया है, ठीक है, हमारा जो यहाँ पे हो जाएगा विक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, राइट। तो कौन सा है हमारा मानव शरीर में विक जल एवं इलेक्ट्रोलाइट्स का संतुलन बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखें, फेफड़ा नहीं होगा, गलती से मेरे से ये निकल गया, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर एट, ठीक है, निम्नलिखित में से किसे कोशिका में अचल संपत्ति माना जाता है? कोशिका में अचल संपत्ति किसे माना जाता है? तो ये न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लिक अम्ल को माना जाता है। कोशिका में अचल संपत्ति न्यूक्लिक अम्ल को माना जाता है। और इसकी खोज की बात करें तो 1868 में, ध्यान रखिए 1868 में फ्रेडरिक मिशनर ने इसकी खोज करी थी। नाइन देखते हैं, रेयॉन के निर्माण के लिए कच्चे माल के रूप में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो नियॉन में कच्चे माल के रूप में जो प्रयोग होता है उसका होता है सेलुलोज का प्रयोग होता है, ठीक है। रेयॉन सेलुलोज से निर्मित एक फाइबर है क्योंकि उसका उत्पादन प्राकृतिक रूप से मिलने वाले बहुलकों से किया जाता है, इसलिए वास्तव में यह पूरी तरह से ना तो प्राकृतिक है और ना ही कृत्रिम तंतु है। इसे अर्ध कृत्रिम तंतु की संज्ञा दी जाती है, इसे आप अर्ध कृत्रिम रेयॉन को आप बोल सकते हैं। टेन देखते हैं क्या बोल रहा है। देखिए, गहरे तले, गहरे तले हुए खाद्य पदार्थ कैंसरजनक होते हैं क्योंकि उनमें प्रचुरता में क्या पाया जाता है? तो उसमें जो प्रचुरता में जो पाया जाता है वो होता है वसा, यानी कि फैट। तो याद रखें, बहुत ही हेवी फ्राइड कोई भी फूड ना खाएं। गहरे तले हुए खाद्य पदार्थ कैंसरजनक होते हैं क्योंकि उसमें फैट यानी वसा प्रचुर मात्रा में होता है और खाद्य तेलों में उपस्थित ट्रांस फैट जो है कैंसर के रीजन होते हैं, इसी से कैंसर होता है। इलेवन देखते हैं, किसी गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या आर तथा फोकस दूरी एफ में सही संबंध बताएं। तो इसका जो करेक्ट हो जाएगा देखिए हो जाएगा R is equal to two F, C हमारा बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ट्वेल्व देखते हैं, ट्वेल्व क्या बोल रहा है देखिए, चुंबकीय क्षेत्र के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें जो सही कथन नहीं है वो है चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं खुला वक्र ओपन कर्व्स होती हैं। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा, ठीक।
थर्टीन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसमें से कौन सा कथन सही नहीं है? तो ध्वनि तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे होती है, यहाँ पे ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, ठीक है। ध्वनि तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं, ना कि अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं। और फलतः प्रकाश तरंगों की तरह इसका भी ध्रुवण नहीं हो पाता है इसी वजह से, ठीक है, क्योंकि अनु, क्योंकि ध्वनि तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे हैं, ठीक। बाकी सारे स्टेटमेंट जो है यहाँ पे हमारे सही हैं। चलिए फोर्टीन देखते हैं क्या बोल रहा है फोर्टीन में। आइए फोर्टीन में बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन से प्रकार के विकिरण की तरंग दैर्ध्य सबसे छोटी होती हैं, लघुत्तम होती हैं। तो ये जो होती हैं देखिए ये होती हैं एक्स किरणें की, ठीक। फिफ्टीन देखते हैं, एक लेंस की क्षमता प्लस टू पॉइंट ओ डायोप्टर है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन लेंस के बराबर में सही है? तो इसका जो सही कथन है लेंस उत्तल और उसकी फोकस दूरी 0.2 मीटर, ये यहाँ पे सही स्टेटमेंट के अंतर्गत आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा, ठीक। सिक्सटीन देखते हैं क्या बोल रहा है। देखिए सिक्सटीन में बोल रहा है जब सफ़ेद कपड़े पर लगे हल्दी के धब्बे को साबुन से रगड़ कर पानी में धोया जाता है तो रंगों के बदलने का सही अनुक्रम, अनुक्रम जो है निम्नलिखित में से क्या होगा। मतलब किसी कपड़े पे हल्दी का धब्बा लगा हुआ है, जब उसको पानी में डुबाया जाएगा, उसको धोया जाएगा, तो पानी के, पानी में जो है सबसे पहले कौन सा कलर निखर के बाहर आएगा, फिर कौन सा कलर होगा, मतलब ये बोल रहा है, ठीक है, कि पा, पानी का जो रंग है उसके बदलने का सही अनुक्रमण निम्नलिखित में से क्या हो जाएगा। देखिए तो हो जाएगा पहले पीला होएगा, फिर लाल भूरा होगा, फिर पीला हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। जब सफ़ेद कपड़े पर लगे हल्दी के धब्बे को साबुन से रगड़ कर पानी में धोया जाता है तो रंगों के बदलने का सही क्रम जो होता है पीला हो जाएगा, लाल भूरा हो जाएगा और फिर पीला हो जाएगा। सेवनटीन देखते हैं, किसी परिपथ में विद्युत धारा की उपस्थिति का पता लगाने के लिए प्रयुक्त किया जाने वाला उपकरण इसको क्या कहा जाता है? तो ये जो कहा जाता है देखिए गैल्वेनोमीटर इसको कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। एटीन, सिरका यानी विनेगर का अन्य नाम क्या है? इसको और किस नाम से बुलाया जाता है? तो इसको बोला जाता है ethanoic acid. Option number A हमारा सही हो जाएगा। और सिरका जिसका जो इसका जो सूत्र होता है क्या होता है, देखिए सी एच, ठीक है, ध्यान से देखें, C H three C O O H, याद रखें ये सिरका का फॉर्मूला होता है, सूत्र होता है। नाइनटीन देखते हैं, नाइनटीन क्या बोल रहा है, देखिए विरंजक चूर्ण और डीडीटी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें जो कथन जो सही है वो है दोनों में क्लोरीन यौगिक होता है। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए ट्वेंटी देखते हैं, ट्वेंटी में क्या बोला जा रहा है, किसी तत्व का सर्वाधिक मौलिक अभिलक्षण निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इसमें सर्वाधिक मौलिक जो लक्षण होता है वो होता है परमाणु क्रमांक। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ट्वेंटी वन देखते हैं, निम्नलिखित में कौन से एक तत्व का समस्थानिक कैंसर के उपचार में प्रयुक्त होता है? तो ये जो है देखिए कोबाल्ट होता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी टू, 22 क्या बोला जा रहा है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक बायोगैस का सबसे बड़ा घटक है? सबसे बड़ा बायोगैस का घटक कौन सा है इनमें से? तो देखिए मीथेन जो है ना सबसे बड़ा बायोगैस का घटक है, ऑप्शन नंबर बी। और मीथेन का अगर इसका रासायनिक सूत्र अगर बोला जाए तो इसका होता है सी एच फोर, ठीक है, ध्यान रखें। चलिए 23 देखते हैं, ड्यूटेरियम की द्रव्यमान संख्या कितनी होती है? तो इसकी ड्यूटेरियम की जो द्रव्यमान संख्या होती है वो होती है दो, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा, ठीक। चलिए 24 देखते हैं, निम्न निम्न में से किसमें सीसे की मात्रा अधिक पाई जाती है? तो इसमें सीसे की मात्रा सबसे ज़्यादा पाई जाती है वो उच्च ऑक्टेन वाले ईंधन में पाई जाती है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। 25 देखते हैं, राष्ट्रीय आय में कृषि का योगदान क्या है, बढ़ रहा है, घट रहा है, क्या हो रहा है? तो यहाँ जो देखिए ये है ना गिर रहा है, राष्ट्रीय आय में कृषि का योगदान जो है ये गिर रहा है, डिप हो रहा है, याद रखें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की ओर हम बढ़ेंगे। नेक्स्ट हमारा देखिए 26, कौन सी समिति एफ आर बी एम अधिनियम से संबंधित है? कौन सी समिति? तो ये जो है देखिए एन के सिंह समिति जो है एफ आर बी एम अधिनियम से ये रिलेटेड है। एफ आर बी एम एक्ट जो है 2003 की समीक्षा के लिए भारत सरकार ने डॉक्टर एन के सिंह की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया था, जो कि एन के सिंह समिति के नाम से जानी जाती है। 2003 में इसका गठन हुआ था, ठीक है। और, और एफ आर बी एम का अगर फुल फॉर्म की बात की जाए, एफ आर बी एम की फुल फॉर्म को बात करें, एफ आर बी एम के फुल फॉर्म को बात करें, एफ आर बी एम के फुल फॉर्म को बात करें तो क्या है? तो वो है physical responsibility and budget management act, right. 27 देखते हैं, निम्न में से कौन अप, निम्न में से कौन प्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है? तो प्रत्यक्ष कर का जो उदाहरण नहीं है वो है बिक्री कर, ठीक है। बिक्री कर अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण है, और शेष अन्य जितने भी यहाँ पे दिख रहे हैं आपको आयकर, स्टैंप और निगम कर, ये प्रत्यक्ष कर के उदाहरण है। 28 देखते हैं हम, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक यानी सीपीआई का नया आधार वर्ष क्या है? बेस ईयर इसका क्या नया रखा गया है? इसका जो बेस ईयर जो नया वाला है वो है 2012 से, ठीक है। याद रखें उपभोक्ता मूल्य सूचकांक यानी सीपीआई, इसका नया आधार वर्ष 2012। बिहार बजट 2020-21 के अनुसार निम्न में से किसके उत्पादन में बिहार का प्रथम स्थान है? तो इसका जो उत्पादन है देखिए लीची और मखाना, यानी डी, ए और बी हमारा दोनों हो जाएगा, ठीक है। लीची और मखाना इन दोनों में बिहार का जो है प्रथम स्थान है इसके प्रोडक्शन में, उत्पादन में। थर्टी देखते हैं क्या बोल रहा है, किस देश में सर्वाधिक अम्लीय वर्षा होती है सबसे ज्यादा? तो ये नॉर्वे में होती है, ठीक है। उपयुक्त विकल्पों में सबसे ज्यादा यहाँ पे जितने भी ऑप्शंस हैं इन सब में सबसे ज्यादा नॉर्वे में जो है ना अम्लीय वर्षा होती है। और यह जो है किस वजह से होती है? तो ये कार्बन ऑक्साइड और नाइट्रस ऑक्साइड के प्रदूषण की वजह से होता है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट थर्टी वन देखते हैं, निम्न में से कौन हरित गृह गैस नहीं है, ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो इसमें जो ग्रीन हाउस गैस नहीं है वो है S O two, option number B हमारा सही हो जाएगा। कार्टजोना प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? तो कार्टजोना प्रोटोकॉल जो है वो जैव सुरक्षा से ये रिलेटेड है, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा, है ना। कार्टोजोना प्रोटोकॉल एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जिसका संबंध जैव सुरक्षा से है और इसे 2000 में स्वीकार, स्वीकारा था तथा 2003 में इसे लागू किया गया था, याद रखें, ठीक है, कार्टजोना प्रोटोकॉल। चलिए नेक्स्ट है हमारा 33, भारत में केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की स्थापना कब की गई थी? भारत में केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की स्थापना कब की गई? ये की गई थी 1985 से, ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ सही हो जाएगा। 34 देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल टाइगर डे, बाघ दिवस कब मनाया जाता है? तो ये जो मनाया जाता है 29 जुलाई को मनाया जाता है, ठीक है, 29 जुलाई को ये हर साल मनाया जाता है, जबकि सांख्यिकी दिवस की अगर बात करें स्टैटिक्स डे की, तो 29 जून को मनाया जाता है, ठीक है, 29 जून स्टैटिक्स डे, याद रखें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 35, निम्न में, निम्न में से कौन सा कथन सही है? इसमें से कौन सा कथन सही है, स्टेटमेंट जो सही है उसका हमको बताना है। तो यहाँ जो हमारा करेक्ट स्टेटमेंट है, देखिए पहला स्टेटमेंट देख लेते हैं हम। पंचायत स्तर में एक तिहाई स्थानों पर महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई है, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट बोला राज्य के संचित निधि से इन संस्थाओं को अनुदान देने की व्यवस्था की गई है। देखिए ये जो है ना दोनों का दोनों स्टेटमेंट हमारा एब्सोल्यूट करेक्ट है, ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल ही सही हो जाएगा। देखिए भाग 9 में अनुच्छेद 243 के तहत ये कहा गया है कि अनुसूची जो है ना ये, अ, 243 में क से लेकर अणा तक, ठीक है, इस अनुसूची में 11 पंचायती राज की बात कही गई है और इसमें 1/3 स्थानों पर महिलाओं के लिए आरक्षण की भी व्यवस्था एवं राज्य की संचित निधि से इन संस्थाओं को अनुदान देने की व्यवस्था की बात कही गई है, याद रखें आर्टिकल 243 में क से लेकर अण तक, ठीक है, भाग 9 में। 36 देखते हैं क्या बोला जा रहा है। देखिए 36 में बोला जा रहा है किसी स्वीकृति के बिना संचित निधि से धन नहीं निकाला जा सकता। किसकी स्वीकृति के बिना, किसके परमिशन के बिना संचित निधि से पैसा धन नहीं निकाला जा सकता? तो देखिए संसद के स्वीकृति के बिना यहाँ से धन जो है नहीं निकाला जा सकता। संविधान के भाग 12 के अनुच्छेद दो में भारत की संचित निधि का उल्लेख किया गया है। भारत की संचित निधि का मतलब ये होता है कि उस निधि से है जिसमें सभी प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष करों से प्राप्त सभी राजस्व, भारत सरकार द्वारा दिए गए ऋणों से प्राप्त ब्याज, भारत सरकार द्वारा लिए गए सभी ऋण तथा भारत सरकार द्वारा प्राप्त सभी ऋणों की पूर्ण भुगतान की राशि भी इसमें शामिल होती है और इसी निधि को व्यवस्थित करने की पूरी शक्ति संविधान ने संसद को दे रखी है। इसलिए इस निधि में से बिना संसद के परमिशन के एक भी रुपया जमा करना या निकालना संभव नहीं है। 37 देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किसी एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है? ये किस आर्टिकल में कहा गया है, किस आर्टिकल के तहत ये बोला जाता है? देखिए ये जो है ना आर्टिकल एक आर्टिकल एक सौ तिरपन के अनुसार प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होता है, यहाँ पे ये लिखा गया है, लेकिन किसी एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों के राज्यपाल भी नियुक्त किया जा सकता है। और ये जो है आर्टिकल एक सौ तिरपन में सातवें संविधान संशोधन अधिनियम जो कि 1956 में हुआ था, इसके तहत इसमें एक और क्लॉज जोड़ दिया गया था, ठीक है, जिसके तहत आर्टिकल एक सौ तिरपन के तहत जब संविधान संशोधन हुआ था, सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन में, तो आर्टिकल एक सौ तिरपन में एक और क्लॉज जोड़ दिया गया कि देखिए किसी भी स्टेट का एक राज्यपाल तो होगा, लेकिन अगर किसी स्टेट का दूसरा जो अगर स्टेट है और उस स्टेट का कोई पर्टिकुलर एक ही राज्यपाल को उस स्टेट का भी कार्यभार देना है, तो ये क्लॉज भी एक सौ तिरपन में सातवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ दिया गया था। 38 देखते हैं क्या बोल रहा है, किस राज्य, किस, किसी राज्य विधानसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या हो सकती है कितनी? तो ये जो हो सकती है देखिए अधिकतम 500 हो सकती है, 500, ध्यान रखें, ठीक है। चलिए, लेकिन यहाँ पे एक और बात याद रखें कि न्यूनतम मिनिमम जो है चालीस, सॉरी साठ सदस्य होने चाहिए, लेकिन, लेकिन, लेकिन दोस्त होल्ड ऑन, अपवाद के रूप में, एक्सेप्शन के रूप में गोवा और मिजोरम में जो है ना 40 से 40 गो है, ठीक है, ध्यान रखें 40 से 40 को अपवाद की बात करें तो वो है, और 32 जो है विधानसभा संख्या निर्धारित, और सिक्किम जो है 32 विधानसभा सदस्य जो है सिक्किम में है। तो ये तीन स्टेट जो है, है ना, गोवा, मिजोरम और सिक्किम, ये अपवाद के रूप में है, लेकिन मैक्सिमम 500 होगा और मिनिमम 60 को होगा, याद रखना है, ठीक है, भूलना नहीं है। 39 देखते हैं क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो निम्नलिखित में से जो कथन सही नहीं है ना, वो विधानसभा में एक बटा छः सदस्यों को राज्यपाल द्वारा मनोनीत किया जाता है, ये यहाँ पे कथन गलत है। राज्यपाल एक बटा छः सदस्यों को विधान परिषद में मनोनीत करता है, विधानसभा में नहीं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 40 क्या बोल रहा है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का वर्णन करता है? कौन सा अनुच्छेद करता है? तो ये है देखिए राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग उन्नीस सौ तिरानवे में संवैधानिक आयोग न होकर सम, ये जो है संवैधानिक आयोग ना होकर सांविधिक आयोग हो गया था, ठीक है, क्योंकि इनकी स्थापना संसद के अधिनियम के द्वारा की गई है, इसलिए इसका वर्णन किसी भी अनुच्छेद के तहत नहीं किया गया है। हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, ध्यान रखें राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग उन्नीस सौ तिरानवे जो है संवैधानिक आयोग न होकर सांविधिक आयोग है, क्योंकि इसकी स्थापना संसद के अधिनियम के द्वारा की गई है, ठीक है, इसका इसलिए इसका जो वर्णन है किसी भी अनुच्छेद के तहत नहीं किया गया है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 41 क्या बोला, निम्न में से कौन सा कथन सही सुमेलित है? इसमें से कौन सा कथन सही सुमेलित है? देखिए तो यहाँ जो है संघ लोक सेवा आयोग एक स्वतंत्र संवैधानिक निकाय या संस्था है, ये एब्सोल्यूट सही है, ठीक है। लोक सेवा आयोग के सदस्यों की संख्या का निर्धारण राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है, और संघ लोक सेवा सदस्यों के जो होते हैं ना, आयोग के जो सदस्य होते हैं, इनका कार्यकाल छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले ये अचीव कर लें, ठीक है, इनमें से जो भी पहले हो जाए वही होगा। और आर्टिकल 320 में लोक सेवा आयोग के, के कार्यों का उल्लेख किया गया है आर्टिकल 320 में, है ना, अनुच्छेद। चलिए नेक्स्ट की ओर हम बढ़ेंगे। नेक्स्ट हमारा 42 क्या बोल रहा है, भारत के महान्यायवादी के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? ठीक है, रॉन्ग वाले स्टेटमेंट को यहाँ पे चुनना है, कौन सा कथन यहाँ पे गलत है। देखिए तो यहाँ पे जो है ना महान्यायवादी संसद का सदस्य नहीं होता है, लेकिन मत देने का अधिकार इसको प्राप्त होता है। यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट है ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। भारत का महान्यायाधीश जो है संसद का सदस्य नहीं होता, लेकिन वह किसी भी सदन में या उसकी समिति की बैठक में बोल सकता है। याद रखें, सिर्फ भारत का महान्यायवादी ही एक ऐसा इंसान है जो संसद का सदस्य नहीं होता है, लेकिन उसके कार्यवाही में भाग लेता है और उसके किसी बैठक में बोल सकता है, लेकिन उसे मत देने का अधिकार नहीं है। ये आर्टिकल 88 के तहत कहा गया है। ठीक है, चलिए 43 देखते हैं। 43 है, उपराष्ट्रपति के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो उपराष्ट्रपति के संदर्भ में देखिए, उपराष्ट्रपति को राज्यसभा के तत्कालीन कुछ सदस्यों के बहुमत द्वारा संकल्प पारित कर हटाया जा सकता है। यहाँ जो है ये वाला स्टेटमेंट हमारा बिल्कुल ही सही है। ठीक है, 44 देखते हैं। 44 में क्या बोला जा रहा है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो इसमें जो सही सुमेलित नहीं है, देखिए कृषि और पशुपालन अनुच्छेद 48 का यहाँ पे ये रॉन्ग है। कृषि और पशुपालन जो है 48 के तहत आता है। ठीक है, और पर्यावरण का संरक्षण तथा संवर्धन और वन एवं वन्य जीवों की सुरक्षा का प्रावधान 48 क के तहत आता है। तो ये क नहीं होगा, कृषि और पशुपालन सिर्फ आर्टिकल 48 ही होगा, राइट। चलिए 45 देखते हैं क्या बोल रहा है। 45 में आर्टिकल 371 क में किस राज्य के संबंध में विशेष उपबंध किया गया है? तो ये जो किया गया है देखिए नागालैंड के संबंध में विशेष उपबंध किया गया है। नागालैंड जो है अनुच्छेद 371 क के तहत है, असम अनुच्छेद ये भी 371 ख के तहत है, मणिपुर अनुच्छेद 371 ग के तहत और महाराष्ट्र और गुजरात जो है अनुच्छेद 371 के तहत इसके बारे में उपबंध किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है। देखिए इसमें जो सही सुमेलित नहीं है वो देवबंदी पाकिस्तान, जो ये सही सुमेलित नहीं है, देवबंदी ईरान होगा ना कि पाकिस्तान। और मैं आपको बता दूं ये सारे जो है ना, ये सारे ज्वालामुखी के नाम हैं। ठीक है, चलिए देवबंदी ईरान ना कि पाकिस्तान। 47 देखते हैं क्या बोल रहा है, पृथ्वी की आंतरिक संरचना की दृष्टि से किस भाग का निर्माण मुख्यतया सिलिका और मैग्नीशियम से हुआ है। पृथ्वी की आंतरिक संरचना की दृष्टि से बात हो रही है तो ये जो है देखिए मेंटल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, मेंटल भूपर्पटी के नीचे होता है और ये 2900 किलोमीटर तक का ये गहरा क्षेत्र होता है जो कि मुख्यतः बेसाल्ट पत्थर के समूह के चट्टानों से बना होता है। मेंटल का निर्माण मुख्यतः सिलिका और मैग्नीशियम से हुआ होता है। ठीक है, और इसीलिए इसे सीमा परत भी कहा जाता है। 48 देखते हैं, नदियों के द्वारा लाए गए जलोढ़ से निर्मित मैदान को किस नाम से जाना जाता है। नदियों द्वारा जो जलोढ़ मिट्टी आया जाता है और उसका जो निर्माण होता है किसी मैदान का जलोढ़ मिट्टी के द्वारा, उस मैदान को क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है निक्षेपात्मक मैदान। ऑप्शन नंबर ए हमारा एब्सोल्यूट सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 49 क्या बोल रहा है। 49 में देखिए नदियों के द्वारा लाए गए सॉरी 49 यहाँ देखते हैं, राइट। निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों पर विचार कीजिए तथा उन्हें उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो ये जो है देखिए हमारा सबसे पहले इसमें कौन सा होगा, देखिए सबसे पहला हो जाएगा हमारा अरावली हो जाएगा, अरावली श्रेणी, ठीक है। उत्तर से पश्चिम की ओर आना है तो अरावली हमारा सबसे पहले आ जाएगा उत्तर से, ठीक है। उसके बाद विंध्य श्रेणी आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद सतपुड़ा आ जाएगा और उसके बाद अजंता आ जाएगा। हमारा जो है कूट बैठता है वो देखिए ए बैठेगा, ठीक है। चलिए 50 देखते हैं क्या बोल रहा है। 50 में नदियों तथा सहायक नदियों का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है। तो इसमें जो युग्म सही है वो देखिए कावेरी और अमरावती, ये सही युग्म है, ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। गोदावरी जो हो जाएगा, गोदावरी, इंद्रावती, पूर्णा, वर्धा और पेनगंगा, ये सारी इसकी सहायक नदियां हैं। कृष्णा की हम बात कर ले तो कृष्णा में भीमा, कोयना, मूसी हो जाएगी इसकी सहायक नदियां। गंगा की बात कर ले तो यमुना, घाघरा, रामगंगा, गंडक, कोसी, ये सारी गंगा की सहायक नदियाँ हो जाएंगी। तो इसमें सही कूट जो मिलान है वो डी ही है हमारा। 51 देखते हैं क्या बोल रहा है। 51 में थोड़ा सा मैं जूम आउट कर दूं, चलिए 51 में देखिए क्या बोल रहा है। 51 बोल रहा है सूची एक प्रमुख बांध, सूची दो राज्य के साथ सुमेलित कीजिए और कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए, ठीक है। यहाँ बांध और उसका करना है। देखिए तो चेरुथोनी बांध की बात कर लें तो ये जो है ना ये कहाँ है, तो ये है केरल में, याद रखें, ठीक है। इंदिरा सागर बांध ये होता है मध्य प्रदेश में, ठीक है। और कृष्ण राज सागर बांध ये कर्नाटका में होता है, ठीक। और अगर बात करें मेटूर बांध की तो ये होता है तमिलनाडु। हमारा सही जो कूट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं 52। 52 में क्या बोला जा रहा है, देखिए भारत में निम्नलिखित में से किस एक वन प्रारूप में सागौन टीका एक प्रभावी वृक्ष प्रजाति है। तो इसमें जो सागौन या टीका जो एक प्रभावी वृक्ष प्रजाति है वो है हमारा उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन, ये हमारा ऑप्शन ए हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 53। 53 में क्या बोला जा रहा है, देखिए निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में एक तेल क्षेत्र स्थित नहीं है, किस क्षेत्र में ये स्थित नहीं है, तो ये देखिए लेडो में, लेडो में जो है कोई भी तेल क्षेत्र जो है स्थित नहीं है, ध्यान रखें, ठीक है। लेडो जो असम राज्य के तिनसुकिया जिले का उपनगर है और ये भारतीय रेलवे के ब्रॉडगेज का सबसे पूर्वी स्टेशन है, ठीक है। न-, नहरकटिया जो है ये असम में पेट्रोलियम तथा गैस क्षेत्र है। उसके बाद कलोल जो है गुजरात में स्थित ये तेल क्षेत्र है। अंकलेश्वर जो है गुजरात के भरूच में जो है ना स्थित औद्योगिक एवं पेट्रोलियम क्षेत्र है, ठीक है। तो सिर्फ लेडो जो है ये नहीं होगा हमारा। नेक्स्ट देखते हैं 54 क्या बोल रहा है, देखिए 54 में नीलगिरी पहाड़ी यानी ब्लू माउंटेन्स में निम्नलिखित में से कौन सा जनजाति समूह प्रमुख रूप से पाया जाता है। तो इसमें प्रमुख रूप से जनजाति समूह पाया जाता है वो है हमारा, देखिए क्या होता है, टोडा जनजाति दक्षिण भारत के नीलगिरी पहाड़ियों में निवास करने वाली ये प्रमुख जनजाति है टोडा, ठीक है। याद रखें इनमें से कोई भी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर डी। और कौन सा जनजाति पाया जाता है, तो वो होता है टोडा जनजाति, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की ओर हम बढ़ते हैं 55 क्या बोल रहा है, देखिए मरुस्थलीय भूमि पर पाई जाने वाली निम्न भू आकृतियों में से कौन सी एक अन्य तीन में से भिन्न है? तो इसमें जो तीनों में से भिन्न कौन सा है? ड्रमलीन है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। यरदांग ज्यूगेन छत्रक जो है ये शिला मरुस्थल प्रदेश में एक पवन अपरदन के कारण निर्मित स्थलाकृत, जबकि डमरील जो है हिमनाद द्वारा निर्मित ये स्थलाकृति होती है। ड्रमलीन ये हिमनाद द्वारा बनता है। 56 निम्नलिखित में से किस भारतीय राजकीय सीमाएं नेपाल से नहीं लगती है? निम्नलिखित में से किस भारतीय राजकीय सीमाएं जो हैं वो किस स्टेट की भारतीय जो नेशनल बॉर्डर है किस स्टेट की वो नेपाल से नहीं टच करती हैं? तो वो जो है देखिए अरुणाचल प्रदेश है, ठीक है। नेपाल की सीमा से लगे भारतीय राज्य कौन कौन है याद कर लें, उत्तराखंड है, उत्तर प्रदेश है, बिहार है, बंगाल है और सिक्किम है, ठीक है। बंगाल, उत्तर प्रदेश, सिक्किम, उसके बाद ठीक है ना, उसके बाद उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, ये याद रखें आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 57, निम्नलिखित यात्रियों के सही कालक्रम को बताएं। यहाँ जो कुछ यात्रियों का नाम दिया गया है जो इतिहास में हमारे भारत में ये लोग आए हैं पढ़ने के उद्देश्य से, भारत में एक्सपेरिमेंट करने, भारत को जानने के उद्देश्य से, तो कौन पहले आया वो हमको बताना है। देखिए सबसे पहले कौन आया, मेगास्थनीज आया, ठीक है। उसके बाद फाहियान आया, ये दो नंबर पे आ गया, ठीक है। उसके बाद कौन आया, उसके बाद ह्वेनसांग आया, सॉरी उसके बाद इत्सिंग आया, ठीक है, और उसके बाद आया ह्वेनसांग, ठीक है। तो ये हमारा सही हो जाएगा एक दो तीन चार, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा ये सही कूट हो जाएगा। आप सबके लिए इससे रिलेटेड होमवर्क ये है, आपको कमेंट करके इन सब के भारत आगमन का वर्ष बताना है। 58 देखते हैं, उपनिषद काल के राजा अश्वपति कहाँ के शासक थे? तो ये जो अश्वपति हैं, जो उत्तर जो उपनिषद काल के जो राजा थे, ये कहाँ के शासक थे? तो ये केकय के शासक थे, याद रखें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट 59 देखते हैं। 59 में क्या बोल रहा है, बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु कहाँ बिताई थी? तो बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु वैशाली में इन्होंने बिताई थी। याद रखें, महापरिनिर्वाण सूत्र के अनुसार भगवान बुद्ध ने अंतिम वर्षा ऋतु वैशाली में बिताई थी। बुद्ध ने प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था और बुद्ध ने सबसे ज्यादा उपदेश श्रावस्ती में दिया है। 60 देखते हैं, अनेकांतवाद निम्नलिखित में से किसका कोड सिद्धांत एवं दर्शन है? ठीक है, अनेकांतवाद की बात हो रही है तो ये जो है ना देखिए ये जैन मत का कोड और सिद्धांत एवं दर्शन है, ठीक है। नेक्स्ट की ओर हम बढ़ेंगे। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 61। देखिए पृथ्विया प्रथम वीर की उपाधि किसने ली है? पृथ्विया प्रथम वीर की उपाधि तो ये ली है समुद्रगुप्त ने, ठीक है। पृथ्विया प्रथम वीर की उपाधि समुद्रगुप्त ने धारण की थी और समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है। 62 तुझके बाबरी किस भाषा में लिखी गई थी? तुझके बाबरी की बात हो रही है तो ये जो है ना देखिए तुर्की भाषा में लिखी गई थी। तुझके बाबरी बाबर की जीवनी है जो तुर्की भाषा में लिखी गई थी और इसका फारसी में अनुवाद अबुल रहीम खाने खाना ने करा था, ठीक है।
63 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सुमेलित नहीं है? तो इसमें जो कौन जो युग्म सुमेलित नहीं है वो वर्नाक्युलर जो एक्ट है ये निरस्त लिटन ने किया, यहाँ पे ये सही नहीं है, विकल्प डी यहाँ पे सुमेलित नहीं है। देखिए वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट को लिटन ने नहीं किया था, लेकिन इस एक्ट को निरस्त रिपन ने किया था, ठीक है, याद रखें किसने, तो रिपन ने इसको निरस्त किया था, लिटन ने नहीं। चलिए 64 हम देखेंगे क्या बोल रहा है, खैरवार आदिवासी आंदोलन कब हुआ था? खैरवार आदिवासी आंदोलन तो ये हुआ था 1874 में, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। खैरवार आदिवासी सम्मेलन जो है, ये आंदोलन जो है 1874 में ये हुआ था, ठीक है, भागीरथ मांझी के नेतृत्व में ये हुआ था। 65 भारत में पुनर्जागरण आंदोलन का अग्रणी दूत कौन था? तो भारत में पुनर्जागरण आंदोलन का अग्रणी दूत की बात की जाए तो राजा राम मोहन रॉय थे, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। 66 देखते हैं, स्वाधीनता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के करीबी अंग्रेजी मित्र कौन थे? तो जो उनके स्वाधीनता आंदोलन के दौरान जो सबसे करीबी मित्र अंग्रेज जो थे वो थे चार्ली एंड्रूज, ठीक है। चार्ली एंड्रूज स्वाधीनता आंदोलन के दौरान गांधी जी के सबसे बेहद ही करीबी थे अंग्रेजों में। और महात्मा गांधी का जन्म की अगर बात की जाए तो ये 1869 में हुआ, कब? अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में, तथा मृत्यु 1948 में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा है 68, क्या बोल रहा है देखिए, 1932 में पूना पैक्ट के बाद हरिजन सेवक संघ की स्थापना हुई थी, इसके अध्यक्ष कौन थे? तो इसके जो अध्यक्ष थे वो थे Ghanshyam Das Birla, option number C हमारा सही हो जाएगा। 1919 में जलियांवाला बाग कांड के समय भारत का वायसराय कौन था? ये वीवीआई क्वेश्चन है, ये बहुत बार पूछा जाता है, ये शायद क्वेश्चन सेटर का मोस्ट हॉट फेवरेट क्वेश्चन आप बोल सकते हो, तो इसको बिल्कुल ही दिमाग में छाप ले, बिल्कुल ठीक है, स्टैंप में कहीं से गुदवाएं और छाप ले दिमाग में, ये याद होना चाहिए आपको, ठीक है। ये जो उस समय कौन था, 1919 में जलियांवाला बाग कांड के समय भारत का वायसराय कौन था? तो था उस समय लॉर्ड चेम्सफोर्ड, ठीक है। 1919 जालियांवाला बाग, ठीक है, जालियांवाला बाग कांड कब हुआ था? 13 अप्रैल 1919 को हुआ था, बैसाखी के दिन, ठीक है, पंजाब के अमृतसर में यह घटित हुआ था। इस समय भारत के वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे जालियांवाला बाग के समय में, ठीक है। 70 देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस 2020 का थीम विषय क्या था? अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस 2020 का थीम क्या था, यहाँ पूछा जा रहा है। तो ये जो था theme shaping peace together, option number B हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस हर साल 21 सितंबर को हर साल मनाया जाता है, इसका ध्यान रखें, ठीक है। इकहत्तर देखते हैं, इसरो का वाणिज्यिक इकाई यानी न्यू स्पेस इंडिया के चेयरमैन कौन नियुक्त हुए हैं? तो इसको न्यू इंडिया के चेयरमैन नियुक्त किए हुए हैं वो है G Narayanan, option number B हमारा बिल्कुल ही सही हो जाएगा, ठीक है। 72 देखते हैं, निम्न में से कौन वियतनाम की राजधानी है? तो वियतनाम की राजधानी हनोई है, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। वियतनाम की राजधानी हनोई है, ठीक। और इस देश की अगर मुद्रा यानी करेंसी का नाम पूछा जाए तो डोंग है, ठीक है, क्या है?
डोंग, डॉग नहीं बोलेंगे, डोंग बोलेंगे, ठीक है। डोंग यहाँ की मुद्रा है और यहाँ की संसद का नाम क्या है? तो नेशनल असेंबली है, ठीक है। नेशनल असेंबली, आप इसको एनए लिख के डिनोट कर सकते हैं। तथा यहाँ के वर्तमान प्रधानमंत्री जुआन फुंक हैं। तिहत्तर देखते हैं, जुलाई 2020 में स्मृति वन का उद्घाटन जो है कहाँ किया गया? तो स्मृति वन का जो उद्घाटन किया गया है वो स्थल में किया गया है। 19 जुलाई 2020 में स्मृति वन का उद्घाटन अस्थल देहरादून में किया गया है। उत्तराखंड की राजधानी जो है ये देहरादून है, ठीक है। और अगर बात की जाए उत्तराखंड स्टेट की स्थापना कब हुई थी, तो ये हुई थी साल 2000 में, ठीक है, ईयर 2000। चलिए 74 देखते हैं। 74 क्या बोल रहा है? अमेजिंग अयोध्या पुस्तक के लेखक कौन है? अमेजिंग अयोध्या, इसके लेखक हैं नीना रॉय, ठीक। पचहत्तर देखते हैं, जनवरी 2021 में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत का स्थान क्या रहा? तो भारत का जो स्थान रहा है वो रहा है पचासीवां, एटी फिफ्थ रहा है, ठीक है। चलिए 76 देखते हैं क्या बोल रहा है। हाल ही में सोमालिया में भारतीय राजदूत कौन नियुक्त हुए हैं? सोमालिया की बात हो रही है तो जो भारतीय राजदूत नियुक्त हुए हैं वो है वीरेंद्र कुमार पाल, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल ही सही हो जाएगा। जनवरी 2021 में इंजीनियरिंग पुरस्कार 2020 में 20 से किसे सम्मानित किया गया? ठीक है, तो ये जो सम्मानित किया गया है वो किया गया है वी के यादव को, ठीक है। इंजीनियरिंग पुरस्कार 2021 से पूर्व रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष वी के यादव को सम्मानित किया गया है। ये पहले रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष थे, इनके स्थान पर रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष जनवरी 2021 में सुनीत शर्मा को बनाया गया है। 78 देखते हैं क्या बोला जा रहा है। भारत का पहला सौर आधारित एकीकृत बहुग्राम जल आपूर्ति परियोजना कहाँ शुरू की गई है? तो ये शुरू किया गया है, ये देखिए शुरू किया गया अरुणाचल प्रदेश में। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। उन्यासी देखते हैं, किस राज्य सरकार ने इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना की शुरुआत की है? तो जिस सरकार ने शुरू किया है वो है राजस्थान गवर्नमेंट। याद रखें इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना की शुरुआत राजस्थान सरकार द्वारा किया गया है। इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना का उद्देश्य क्या है? गर्भवती महिलाओं को स्तनपान कराने वाली माताओं तथा तीन वर्ष तक के बच्चों के स्वास्थ्य एवं पोषण की स्थिति में सुधार लाने के साथ साथ परिवार नियोजन के प्रति इनको जागरूक भी बनाना, ठीक। अस्सी देखते हैं, अस्सी में क्या बोला, निम्न में से किनका किनकी मृत्यु कोरोना काल में हुई थी? तो जिनकी मृत्यु कोरोना काल में हुई थी वो थे राजीव त्यागी, राजनेता ही हैं, इनकी भी हुई थी। राहत इंदौरी, इनकी भी हुई थी, ये उर्दू कवि हैं। और अमर सिंह राजनेता, इनकी भी हुई है। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा, ये सारे के सारे ऑल। इक्यासी, सागर कवच नामक तटीय सुरक्षा अभ्यास कहाँ पर संपन्न हुआ? तो ये जो संपन्न हुआ है ये हुआ है पारादीप तट पे। ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। 82 देखते हैं, क्या बोल रहा है, फल सब्जियों के लिए न्यूनतम आधार मूल्य निर्धारित करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना? तो ये जो बना है देश का पहला राज्य वो है केरल। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे बिल्कुल है सही हो जाएगा। ठीक है, केरल जो है सब्जियों के लिए न्यूनतम मूल्य तय करने वाला देश का यानी हमारे इंडिया का सबसे पहला स्टेट बन गया। सब्जियों का न्यूनतम या आधार मूल्य का बात कर ले तो उनकी उत्पादन लागत से 20% अधिक, अधिक रखा गया है। ठीक है, पहली बार किस, अ, प-, अ, पहली बार किस पहली नॉन इंग्लिश फिल्म को ऑस्कर 2020 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड दिया गया है? तो ये जो दिया गया है ये दिया गया पैरासाइट को। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। बेरासीवां ऑस्कर अवार्ड जो 2020 में हुआ है तो इसमें जो पैरासाइट को जो है ना, जो नॉन इंग्लिश फिल्म है, ये पहली बार कोई ऐसा फिल्म है जो इंग्लिश भाषा में नहीं है और ये पैरासाइट है जिसको ऑस्कर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता की बात करें ऑस्कर में तो जोकिन फिनिक्स हैं और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री की बात करें तो रेनी जेलवेगर हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं 84 क्या बोल रहा है। 84 में किस व्यक्ति को वर्ष 2019 के व्यास सम्मान के लिए चुना गया है? तो इसको जिनको चुना गया है वो है Nasira Sharma. Option number D हमारा बिल्कुल ही सही हो जाएगा। पचासी देखते हैं किस राज्य सरकार द्वारा हर हर्बल रोड्स प्रोजेक्ट के तहत सड़कों के दोनों ओर औषधीय पौधों का रोपण करने का निर्णय लिया गया है। तो ये जो लिया गया देखिए ये उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की ओर से लिया गया है। ठीक है, ये प्रोजेक्ट उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट का हर्बल रोड्स प्रोजेक्ट। 86 देखते हैं क्या बोला, भारत का पहला मांस मॉडल का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो भारत का पहला मांस मॉडल का जो उद्घाटन किया गया है वो उत्तराखंड में किया गया। उत्तराखंड के नैनीताल में भारत का पहला मांस मांस गार्डन, यहाँ पे सॉरी मैंने गलत पढ़ा, मॉडल मैंने पढ़ लिया है, गार्डन है। तो उत्तराखंड के नैनीताल में भारत का पहला मांस गार्डन का उद्घाटन किया गया। वर्तमान में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री की बात की जाए तो यह है त्रिवेंद्र सिंह रावत, और अगर राज्यपाल की बात की जाए तो बेबी रानी मौर्य यहाँ की राज्यपाल हैं, यानी कि गवर्नर। सत्तासी देखते हैं, जल जीवन मिशन के तहत ग्रामीण क्षेत्र में 100% नल कनेक्शन प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना? तो ये जो बना है देखिए ये गोवा बना है। ठीक है, याद रखें गोवा। 88 देखते हैं क्या बोल रहा है। 88 में बोल रहा है बाघ जनगणना रिपोर्ट 2018 के अनुसार बिहार में बाघों की संख्या कितनी है? तो बाघ जनगणना रिपोर्ट के हिसाब से बिहार में बाघों की संख्या कितनी है? तो 31 है। याद रखें बाघ जनगणना रिपोर्ट 2018 के हिसाब से ये रिपोर्ट जारी किया गया है और जिसमें बिहार की जो है संख्या बाघों की वो 31 है, जबकि सबसे ज़्यादा बाघ जो है एमपी में है 526, और यह रिपोर्ट 29 जुलाई 2019 में ये पब्लिश किया गया था। नवासी देखते हैं, भारत में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन कब किया जाएगा? तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का जो आयोजन है भारत में वो 2023 में किया जाएगा। ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, याद रखें ये 2023 में भारत में होने वाला है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा है नब्बे। नब्बे में क्या है देखें जरा, चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का आयोजन कहाँ किया जाएगा? चौंतीसवां की बात हो रही है तो ये जो किया जाएगा लॉस एंजलिस में किया जाएगा। ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक देखिए ये जो है 2028 का आयोजन लॉस एंजलिस यूएसए में किया जाएगा और ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का आयोजन प्रथम बार अठारह सौ छियानवे ईस्वी में किया गया था और इसका आयोजन हर चार हर एक चार साल पर अगले अलग अलग शहर में इसका किया जाता है। तो इस बारी जो है चौंतीसवां जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक है जो कब होने वाला है, 2028 में होने वाला है, लॉस एंजलिस यूएसए में होने वाला है। ठीक है, 91 देखते हैं। 91 में क्या बोला जा रहा है, देखिए कैथी सुली सुलिवन जो पृथ्वी के सबसे गहरे बिंदु चैलेंजर द्वीप में है पहुंचने वाली पहली महिला बन गई, ये किस कंट्री से, किस देश से है? तो ये जो है देखिए ये अमेरिका से है। ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री और समुद्री विज्ञान कैथी सुलिवन पृथ्वी के सबसे गहरे बिंदु चैलेंजर द्वीप में पहुंचने वाली पहली महिला बन गई है। 92 देखते हैं, राज्यों के ease of doing business report 2020 में प्रथम स्थान किस राज्य को प्राप्त हुआ है? तो प्रथम स्थान जो है ये प्राप्त हुआ है आंध्र प्रदेश को। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम 93। 93 में क्या बोला जा रहा है, देखिए सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले शीर्ष राज्यों में भारत का स्थान कौन सा है? ठीक है, भारत का सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले शीर्ष शीर्ष राज्यों में भारत का स्थान, यहाँ अगर राज्य नहीं होगा यहाँ देशों में हो जाएगा, यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है, तो ध्यान रखें देश हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा जो हो जाएगा करेक्ट है दसवां। ठीक है, तो वैश्विक वन संसाधन आकलन रिपोर्ट 2020 संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन द्वारा जारी किया जाता है, जिसमें भारत का स्थान दसवां है। तो यहाँ राज्य नहीं, यहाँ देश हो जाएगा। ठीक है, 94 देखते हैं, आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 के अनुसार कृषि क्षेत्र में प्रतिशत वृद्धि कितनी है? तो जो प्रतिशत वृद्धि है ये 2.8% है। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए 95 देखते हैं। 95 में क्या बोल रहा है, देखिए यहाँ से मैथ से क्वेश्चन कुछ स्टार्ट होते हैं, मैं आंसर बताऊंगा, फटाफट से आप लोग स्क्रीनशॉट लें और खुद से जरूर सॉल्व करें। एक मिश्र धातु के 400 ग्राम के जस्ते में तांबा फाइव इस टू थ्री के अनुपात में है, तदनुसार ए उस अनुपात को फाइव इस टू फोर में परिवर्तित करने के लिए कितने ग्राम तांबे और मिलाना चाहिए? तो इसका जो मिक्सचर बना बनेगा वो हमारा बनेगा 50। ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। 96 देखते हैं क्या बोल रहा है। 96 हमारा बोल रहा है देखिए किस धनराशि पर छः वर्ष का साधारण ब्याज उस राशि का नौ बटा पच्चीस है, तो ब्याज की दर ज्ञात करें। तो इसका जो ब्याज का दर होगा वो होगा सिक्स परसेंट। ठीक, 97 देखते हैं, एक व्यक्ति ए स्थान एक व्यक्ति ए से स्थान बी तक जाने में 12 किलोमीटर आवर की चाल से जाता है, जबकि स्थान बी से स्थान ए तक 15 किलोमीटर चाल से वापस आता है। उस व्यक्ति की एवरेज स्पीड, एवरेज चाल ज्ञात करना है, क्या हो जाएगा? तो जो हो जाएगा thirteen whole one by three kilometre per hour. ठीक है, 98 देखते हैं, ए किसी काम को बारह दिन में कर सकता है, बी ए की अपेक्षा पचास परसेंट अधिक दक्ष है, तो बी अकेला उस कार्य को कितने समय में करेगा? तो बी जो अकेला उस काम को करेगा वो करेगा आठ दिन में। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, नाइन्टी नाइन देखते हैं क्या बोल रहा है। किसी वस्तु का क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का तीन बटा चार है तो उस पर कितने प्रतिशत का लाभ होगा? तो उस पर जो लाभ होगा हमारा वो होगा thirty three whole one by three percent. Option number C हमारा सही हो जाएगा। हंड्रेड देखते हैं, जनवरी 2021 में किस राज्य में 1600 टन लिथियम भंडार की खोज की गई है? तो 1600 टन लिथियम भंडार की जो खोज की गई है वो किया गया है कर्नाटक में। याद रहे कर्नाटका में 1600 टन लिथियम भंडार की खोज की गई और ये स्रोत मंड्या जिले में मालागाड़ला अल अल्लाह अल्लाह पटना क्षेत्र में ये मिला है, याद रखें, ठीक है, अल्लाह पटना क्षेत्र में। तो दोस्तों ये था हमारा सेट नंबर नाइन Edu Teria का। उम्मीद करता हूँ ये सेट आप लोगों को काफ़ी पसंद आया, ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया है। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी बच्चे से लाभान्वित हों। तो आज के लिए बस इतना ही। शाम में छः बजे मैं आपसे दोबारा मिलूंगा हमारे होमवर्क सीरीज़ के वीडियो में, जिसमें आज से हमारा होमवर्क सीरीज़ स्टार्ट हो रहा है। उसमें आपको हर चौबीस घंटे के लिए होमवर्क दिया जाएगा और उसके रिगार्डिंग में नेक्स्ट डे हमारा लाइव क्लास भी आएगा, जिसमें उस होमवर्क सीरीज़ में से कुछ टॉप क्वेश्चंस मैं लेके आऊँगा आपके लिए, जो हमारे लाइव क्लासेस में आपसे सॉल्व कराया जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Till then take care, bye bye. दोबारा से मिलता हूँ शाम साढ़े छः बजे के आसपास। Till then take care, bye bye and God bless you all.